Welcome friends हमारे YouTube channel R K nursing academy में। फ्रेंड्स बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल वीडियो को स्किप ना करें और पूरा वीडियो लास्ट तक देखें। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें, उसके बाद ही आंसर दें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। तो चलिए क्वेश्चन शुरू करते हैं। एक बत्तीस वर्षीय बहुप्रसवा अर्थात मल्टी ग्रेविडा महिला तीस सप्ताह की गर्भावस्था पर योनि से रक्तस्राव के कारण भर्ती की जाती है। नर्स को कौन सा कार्य सबसे पहले करना चाहिए? इंग्लिश में पढ़ ले क्वेश्चन को। A thirty year old multigravida women, a thirty year old multigravida women at thirty weeks gestation is admitted because of vaginal bleeding. Which task should the nurse do first? बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ें, उसके बाद ही आंसर दें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। ये रहे ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। कि एक बत्तीस वर्षीय जो मल्टीग्रेविडा महिला है बहुप्रसवा, ठीक है, उसको तीस सप्ताह की गर्भावस्था पर योनि से उसे रक्तस्राव हो जाता है और वो अस्पताल में भर्ती हो जाती है। नर्स को कौन सा कार्य सबसे पहले करना चाहिए? तो देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। गर्भस्थ शिशु की जो हृदय दर है, हार्ट रेट है और माँ के रक्तचाप की क्या करनी चाहिए, जांच करनी चाहिए। सबसे पहले ये काम करना चाहिए एक नर्स को। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स ये हमारा प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट है, इसमें थर्टी क्वेश्चन हैं, ठीक है। इसमें हम कोई भी क्वेश्चन को एक्सप्लेन नहीं करेंगे, ठीक है। इसमें थर्टी क्वेश्चन है, ठीक है, और आपके कितने क्वेश्चन थर्टी में सही हुए हैं हमें ज़रूर बताएं लास्ट में, ठीक है। पूरे क्वेश्चन अच्छे से पढ़ें, उसके बाद ही आंसर दें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। तो चलिए क्वेश्चन पढ़ें पहले। प्री एक्लेम्पसिया से पीड़ित मरीज को एक्लेम्पसिया हो जाता है। प्री एक्लेम्पसिया से जो मरीज पीड़ित है उसे एक्लेम्पसिया हो जाता है। नर्स को सबसे पहले क्या करना चाहिए? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। When a patient suffering from preeclampsia develops eclampsia, the first thing the nurse should do is. बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ें तभी आंसर दें। देखिए ये S I C staff nurse में पूछा गया क्वेश्चन है और मैंने कई बार बताया है कि ये प्रैक्टिस सेट है, ठीक है। हम यहाँ पे किसी भी क्वेश्चन को एक्सप्लेन नहीं करेंगे, ठीक है। आपको इसे आंसर देना है। तो देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा, रक्तचाप व गर्भस्थ शिशु की हृदय दर का आकलन करना, ठीक है। नर्स क्या करेगी, सबसे पहले जो रक्तचाप रक्तचाप और गर्भस्थ शिशु की हृदय दर का आकलन करेगी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। अब क्वेश्चन को आप पहले पढ़ें, उसके बाद ही आंसर दें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। कई बार आप क्वेश्चन ये पढ़ चुके होंगे, नॉर्मल क्वेश्चन है, आपको आंसर देना है। पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन प्लेसेंटा द्वारा निर्मित नहीं होता है?
Which of the following hormones is not produced by the placenta. देखिए E S I C staff nurse दो दिल्ली एग्जाम 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। Which of the following hormones is not produced by the placenta. Placenta के द्वारा कौन सा हार्मोन्स है जो निर्मित नहीं होता है? देखिए सभी हार्मोन्स निर्मित होता है, बस एक को छोड़कर। आपको बताना है कौन सा हार्मोन्स है। तो देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा, टेस्टोस्टेरोन। ठीक है, जो प्लेसेंटा के द्वारा बाकी सभी हार्मोन्स ये प्रोड्यूस्ड होते हैं, बट आपका जो टेस्टोस्टेरोन है ये पुरुष लिंग हार्मोन्स है। ठीक है, ऑप्शन ए राइट होगा आपका। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फोर्थ है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्वेश्चन नंबर चार क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। सबसे श्रेष्ठ व सामान्यतः की जाने वाली एपिजियोटोमी, ठीक है, एपिसियोटोमी है जो सबसे श्रेष्ठ व सामान्य रूप से की जाने वाली एपिसियोटोमी है। अब बताना है आपको कौन सी एपिसियोटोमी है। तो the best and most commonly performed episiotomy is, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी राइट होगा, मध्य पार्श्ववर्ती, ठीक है, मेडियो मेडियोलेटरली, ठीक है, मेडियोलेटरली, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपकी स्क्रीन पर, ये रहा, पढ़े क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। गर्भस्थ शिशु में संकट अर्थात फेटल डिस्ट्रेस के चिन्ह, गर्भस्थ शिशु में संकट अर्थात फेटल डिस्ट्रेस के चिन्ह कौन से हैं? E S I C staff nurse में देखिए पूछा गया क्वेश्चन है, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका गर्भस्थ शिशु के हृदय की अनियमित ध्वनि, मेकोनियम रंजित तरल पदार्थ और गर्भस्थ शिशु की हृदय दर 120 प्रति मिनट से कम। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, उपर्युक्त सभी। ठीक है, तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें। भ्रूण या फिर गर्भस्थ शिशु अपने भोजन को प्राप्त करता है। ठीक है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। The embryo fetus receives its food from, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको बताना है। ठीक है, जो गर्भस्थ शिशु है वो अपना जो भोजन है वो आपका अपरा अर्थात जिसे प्लेसेंटा कहा जाता है उससे प्राप्त करता है। ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट बॉक्स में आंसर दें और हमें ये ज़रूर बताएं कि आपके थर्टी में कितने सही हैं। ठीक है, आपका ये प्रैक्टिस सेट है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे हम क्वेश्चन नंबर सात है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को जैसे गर्भाशय नलिकाओं व अंडाशय के विकार हैं। ठीक है, the disorders of uterine tubes and ovaries और, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, गर्भाशय नलिकाओं व अंडाशयों के विकार हैं, the disorder of uterine tubes and ovaries ovaries और।
बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए यहाँ पे पहले ऑप्शन भी अच्छे से पढ़ लें, उसके बाद ही आंसर दें। देखिए तीव्र डिंबवाहिनी शोथ, एक्यूट सल्पिंजाइटिस, ठीक है, सल्पिंजाइटिस। और ऑप्शन बी यहाँ पे अस्थानिक गर्भावस्था, एक्टोपिक प्रेगनेंसी, या फिर ट्यूमर्स जिसे अर्बुद कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ पे ऑप्शन जो आपका डी है उपरोक्त सभी, तो ये ऑप्शन डी यहाँ पे राइट होगा, क्योंकि कहा गया है कि गर्भाशयी नलिकाओं अंडाशय के जो विकार पूछा गया डिसऑर्डर कौन कौन से, तो देखिए सभी डिसऑर्डर हैं। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आठ है, ठीक है, आपकी स्क्रीन पर पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर बताएं। ग्रेविडा का अर्थ है, ठीक है, ग्रेविडा का अर्थ है, ग्रेविडा इज, बताएं यहाँ पे क्या होगा। ग्रेविडा, ग्रेविडा मीन्स इज, बताएं गेस करें क्या होगा ग्रेविडा मीन्स, ठीक है। जो ग्रेविडा का अर्थ पूछा जा रहा है कि ग्रेविडा का क्या अर्थ होता है। अब आपको बताना है कि ग्रेविडा का अर्थ क्या होता है। देखिए ग्रेविडा का अर्थ होता है गर्भावस्था, ठीक है। ग्रेविडा का जो अर्थ है इसका मतलब होता है कि गर्भावस्था, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। अधोविस्थापित कार्ड से पीड़ित एक महिला में प्रसव से प्रसव में सबसे सुरक्षित स्थिति कौन सी है? The safest position for delivery in a women suffering from subluxated cord, बताएं यहाँ पे क्या होगा। सब लक्सेटेड कॉर्ड इज, गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। देखिए अधोविस्थापित कार्ड से कहा गया है कि पीड़ित एक महिला में प्रसव में सबसे सुरक्षित स्थिति कौन सी है? तो देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा, ट्रेंडेनलेनबर्ग पोजीशन, ठीक है, ट्रेंडेनलेनबर्ग, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें। गर्भावस्था के दौरान शरीर क्रियात्मक रक्ताल्पता का कारण है। The cause of physiological anaemia during pregnancy is, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन को पहले पढ़ लें उसके बाद आंसर दें, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें क्योंकि प्रैक्टिस सेट है, अच्छे से आंसर दें, ठीक है। पढ़ें पहले अच्छे से क्वेश्चन को, उसके बाद आंसर दें। कहा जा रहा है कि गर्भावस्था के दौरान शरीर क्रियात्मक रक्ताल्पता का कारण है, तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी आपका राइट होगा, माँ के प्लाज्मा के आयतन में वृद्धि, ठीक है, माँ के प्लाज्मा के जो आयतन होता है उसमें क्या होता है, वृद्धि, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन को पहले पढ़ें अच्छे से उसके बाद आंसर दें। प्रसवोत्तर काल में शीघ्र चलना फिरना अर्थात एम्बुलेशन को प्रोत्साहित करने का उद्देश्य क्या है?
बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, प्रसवोत्तर काल में शीघ्र चलना फिरना एम्बुलेशन को प्रोत्साहित करने का उद्देश्य क्या है? L N J P staff nurse में पूछा गया क्वेश्चन है 2012 में। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट होगा, परिधि वैसोमीटर, परिधि वैसोमोटर गतिविधि में वृद्धि करना। जो परिधि वैसोमोटर है उसकी गतिविधि में क्या होता है, वृद्धि करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें। ठीक है, प्रसव के समय महिला की मिड लाइन एपिसियोटोमी की गई है। एपिसियोटोमी का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? Mid line episiotomy has been done on the women at the time of delivery. The primary objective of episiotomy is. Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन को समझ लें उसके बाद ये आंसर दें। क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, पूछा क्या गया है और इसी आधार पे आंसर देना है आपको कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है। ऐसा नहीं तुक्का मत लगाएं, ठीक है, तुक्का लगाने से आपका बहुत ज़्यादा घाटा हो सकता है। ठीक है, यहाँ पे तुक्का लगा लेंगे, एग्जाम हॉल में क्या करेंगे, वहाँ भी तुक्का लगाएंगे तो ज़िंदगी भर तुक्का ही लगाते रहेंगे। इस वजह से क्वेश्चन को पढ़ें, समझें, थोड़ा टाइम दें, ठीक है, समय दें। अगर एक बार आप कोई भी वीडियो है आप एक बार देख लेते हैं, उसको दोबारा फिर नहीं देखते हैं, ठीक है। लेकिन मेरा जो मानना है कि आप किसी भी चीज़ को अगर बार बार देखेंगे तो वो ज़्यादा समय तक आपको याद रहेगी। इस वजह से आपको रिवीजन करना है, ठीक है। किसी चीज़ को एक बार देखने के बाद इग्नोर नहीं करना है, ठीक है, उसे बार बार देखना है क्योंकि आपको हमेशा वो कंठस्थ बनी रहे, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, योनि मार्ग को बढ़ाना, ठीक है, योनि मार्ग को बढ़ाना। यहाँ कहा गया कि प्रसव के समय महिला की मिड लाइन एपिसियोटॉमी की गई। एपिसियोटॉमी के जो प्राथमिक उद्देश्य है वो है आपका योनि मार्ग को बढ़ाना, ठीक है। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को। महिला महिला में अंडे का निषेचन होता है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। महिला में महिला जो है उस अंडा का निषेचन होता है, ठीक है। तो fertilization of egg, fertilization of egg in a women takes place in, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है। तो देखिए जो महिला में अंडे का जो निषेचन होता है, फर्टिलाइजेशन जो होता है वो कहाँ पे होता है, वो डिंबवाहिनी में होता है, इन ओविडक्ट, ठीक है, डिंबवाहिनी। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन को पढ़ लें अच्छे से। किसके अतिरिक्त सभी प्रसव संबंधी आपात स्थितियां हैं? देखिए all birth related emergencies are except, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर। कहा जा रहा है all birth related emergencies are except, किसके अतिरिक्त सभी प्रसव संबंधी आपातकालीन स्थितियां हैं केवल एक को छोड़कर। कौन सी ऐसी स्थिति है जो नहीं है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, गेस करें यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर। तो देखिए अग्रस्थ, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट, अग्रस्थ अपरा जिसे प्लेसेंटा एंटीरियर कहा जाता है, ठीक है, अग्रस्थ प्लेसेंटा, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ये रहा।
नाभि रज्जु अर्थात जिसे अम्बिलिकल कॉर्ड कहा जाता है, ठीक है, नाभि रज्जु को ही अम्बिलिकल कॉर्ड कहा जाता है। इसमें रक्त वाहिकाएँ होती हैं। अब आपको बताना है कितनी होती हैं, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर दें, बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल क्वेश्चन है, आपको आंसर देना है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन ए आपका राइट होगा, दो धमनियाँ व एक सिरा होता है, ठीक है, दो धमनियाँ व एक सिरा होता है, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट है। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन को पढ़ें पहले, अच्छे से आंसर दें उसके बाद। अपरा अर्थात प्लेसेंटा की सबसे बाहरी झिल्ली है, बताएं कौन सी है, गेस करें। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन का आंसर बताएं। देखिए L N J P staff nurse में पूछा गया क्वेश्चन है दो हज़ार बारह में, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। अपरा अर्थात जो प्लेसेंटा उसकी सबसे जो बाहरी झिल्ली होती है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए ये जो बाहरी झिल्ली है उसे कोरियोन कहा जाएगा, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट है, कोरियोन, ठीक है, ऑप्शन बी आपका राइट है। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इसे पढ़े पहले अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और सिंपल क्वेश्चन है, और जितने भी क्वेश्चन है सभी प्रीवियस PREVIOUS YEAR में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है। और ये आपका प्रैक्टिस सेट है फ्रेंड्स, तो मैं इसे एक भी क्वेश्चन को एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। आपको बताना है इसमें, आपको आप ही को आंसर देना है। तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। प्रथम गर्भ गर्भ स्पंदन क्विकनिंग होता है, जो पहली बार प्रथम गर्भ स्पंदन जिसे क्विकनिंग कहा जाता है, ठीक है, कब होती है? तो जैसे कि आप बहुत बार पढ़ चुके हैं ये, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, सोलह से बीस सप्ताह पर क्या होता है, क्विकनिंग होती है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्टीन है आपकी स्क्रीन पर। बारह सप्ताह से पूर्व, ठीक है, बारह सप्ताह से पूर्व अर्थात पहले गर्भ समापन का सबसे सुरक्षित तरीका कौन सा है? गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। The safest way to terminate pregnancy before twelve weeks is, guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर एट्टीन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। The safest way to terminate pregnancy before twelve weeks is, तो बारह जो बारह सप्ताह से पूर्व गर्भ समापन का जो सबसे सुरक्षित तरीका है वो प्रोस्टाग्लैंडिन्स है, ठीक है, प्रोस्टाग्लैंडिन्स देना, ठीक है, ये आपका सबसे उचित तरीका है। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट है, ठीक है। कहा गया मतलब बारह सप्ताह से अगर पहले की जो प्रेगनेंसी है, बारह सप्ताह के अगर पहले की प्रेगनेंसी है और उसे टर्मिनेट कराना है, ठीक है, टर्मिनेट कराना है तो सबसे जो सुरक्षित तरीका है वो प्रोस्टाग्लैंडिन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे हम, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को। नितंब प्रस्तुति, ठीक है, ब्रीच प्रेजेंटेशन, ठीक है, ब्रीच प्रेजेंटेशन क्या होता है कि जब प्रसव होता है तो बच्चे का जो सर होता है वो ऊपर की तरफ होता है और जो पैर होते हैं बच्चे के वो नीचे की तरफ होते हैं, ठीक है। इसे जो नितंब प्रस्तुति है, ठीक है, जैसे कि इस तरह से होता है ब्रीच प्रेजेंटेशन, ठीक है, इस इस तरह से मतलब ये हो गया, ठीक है। ये आपका क्या होता है, सबसे पहले उसके पैर और मतलब नितंब, ठीक है, कि नितंब वाली जो स्थिति है सबसे पहले होती है कि मतलब सर ऊपर की तरफ है और पैर नीचे की तरफ है, ठीक है। तो ऐसी जो ब्रीच प्रेजेंटेशन होता है ये काफ़ी टफ प्रेगनेंसी होती है, ठीक है, काफ़ी खतरनाक रिस्की प्रेगनेंसी होती है। इसमें ज़्यादातर नॉर्मल प्रेगनेंसी होने के जो नॉर्मल डिलीवरी होने के जो चांस हैं वो बिल्कुल ना के बराबर होते हैं, ठीक है। ऐसे में सीजर सीजर ऑपरेशन ही होते हैं, ठीक है। जो ज़्यादातर डिलीवरी जो होती है वो सीजर ही होती है अगर ब्रीच प्रेजेंटेशन है तो। बहुत ही एक ही दो परसेंट चांस होते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी हो जाए, अन्यथा मुश्किल है, ठीक है। ब्रीच प्रेजेंटेशन में जो नितंब प्रस्तुति है, ठीक है, इसमें प्रसव के दौरान सबसे बड़ा खतरा है, ठीक है। मैंने बताया कि बहुत ही ज़्यादा रिस्की होती है, ठीक है। तो ये नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है आपका। अब यहाँ पे बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, ठीक है। रज्जु का अधोविस्थापन मतलब कि प्रोलैप्स कॉर्ड, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपकी स्क्रीन पर, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। क्वेश्चन को पढ़ लें उसके बाद ही आंसर दें, जल्दबाजी की कोई जरूर मतलब कोई बात नहीं है, या जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें, ठीक है। जल्दबाजी की ज़रूरत है ही नहीं आपको, क्योंकि अभी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, अभी आप तैयारी कर रहे हैं, और तैयारी करने के करते वक्त अगर आप जल्दबाजी करेंगे तो फिर पढ़ने ना पढ़ने से आपका कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। इस वजह से अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद ही आंसर दें, ठीक है। क्वेश्चन में जल्दबाजी मत करें। पढ़ें गर्भस्थ शिशु की सामान्य हृदय जो धड़कन है वो कितनी होती है, क्वेश्चन बताएं जल्दी से। The normal heart beat of the foetus is, guess करें, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन डी यहाँ पे राइट होगा, एक सौ बीस से एक सौ साठ नियमित है, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी वन क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें। मधुमेह ग्रस्त माँ, ठीक है, डायबिटिक जो मदर है, जो एक मधुमेह से पीड़ित है, उसके प्रसव की जटिलता होगी। देखिए P G I staff nurse से पूछा गया क्वेश्चन है दो हज़ार बारह में, तो बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें, ठीक है। मधुमेह ग्रस्त माँ अर्थात डायबिटिक जो मदर है, जिसे डायबिटिक हो गया है, वो प्रसव की जटिलता पूछी जा रही है यहाँ पे, तो अब आपको बताना है। तो देखिए एक कष्टपूर्ण प्रसव होगा, ठीक है, डिस्टो जिसे डिस्टोसिया कहा जाता है, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट होगा, ये कष्टपूर्ण प्रसव होगा, ठीक है, डिस्टोसिया होगा, क्योंकि जो माँ है वो डायबिटी डायबिटीज़ से ग्रस्त है, पीड़ित है, तो ऑप्शन यहाँ पे आपका ए राइट होगा।
ट्वेंटी वन का। चलिए हम क्वेश्चन नंबर अब यहाँ पे हम देखते हैं ट्वेंटी टू, बाईस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ये रहा आपकी स्क्रीन पर। पढ़े क्वेश्चन को, किसके द्वारा माँ से बच्चे को एक बच्चे को एड्स स्थानांतरित नहीं होता है। पढ़े क्वेश्चन को, by whom AIDS is not transferred from mother is to child. देखिए पीजीआई स्टॉपनर से पूछा गया क्वेश्चन ये भी है, तो बताना है आपको क्या होगा इसका राइट आंसर। 22 नंबर क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपका बी राइट होगा, त्वचा से त्वचा का संपर्क। ठीक है, जो यहाँ पे ये एड्स की बात की जा रही है कि किसके द्वारा माँ से बच्चे को एड्स स्थानांतरित नहीं होता है। तो देखिए स्तनपान कराने से एड्स स्थानांतरित हो जाता है, अपरा और ये सभी हो सकते हैं, बट ये जो आपका ये ऑप्शन बी है ये आपका गलत है। ठीक है, इसके द्वारा एड्स क्या होता है, स्थानांतरित नहीं होता, ट्रांसफर नहीं होता है। त्वचा से त्वचा का जब संपर्क होता है तो एड्स ऐसे ट्रांसफ़र नहीं होता है। ठीक है, ये सेक्सुअल भी ट्रांसफ़र होता है। ठीक है, बाई सेक्सुअली ज़्यादातर ट्रांसफ़र होता है, इंजेक्शन वगैरह से भी ट्रांसफ़र हो जाता है जब आपके संक्रमित सुई वगैरह लगाई जाती है। ठीक है, बाकी आपका ये त्वचा से त्वचा का संपर्क जो है ये राइट नहीं है, क्योंकि इससे एड्स जो है वो नहीं फैलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, क्वेश्चन को पढ़ें। निम्नलिखित में से कौन सी फेटल सेक अर्थात फेटल सेक की आंतरिक परत है? निम्नलिखित में से कौन सी फेटल सेक की आंतरिक परत है, बताएं क्या होगा इसका right answer. Which of the following is the inner layer of the fetal sac, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, बताएं क्या होगा इसका। तो देखिए योल्क सेक, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, योल्क सेक। ठीक है, ऑप्शन बी ये राइट होगा आपका। ठीक है, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि फेटल सेक की आंतरिक परत पूछी गई है। ठीक है, तो आंतरिक परत ये होगी, आंतरिक परत आपकी है योक सेक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपका ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, पढ़ें उसको अच्छे से। प्रसव की द्वितीय अवस्था में, जो प्रसव की द्वितीय अवस्था है, दूसरी अवस्था है, ठीक है, इस, इसमें क्या होता है, गर्भाशय संकुचनों में सुधार के लिए मरीज को कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है, बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। जो सेकेंड स्टेज होती है उसकी बात की जा रही है। Which injection is given to the patient to improve uterine contractions in the second stage of labour, बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। प्रसव की द्वितीय अवस्था में गर्भाशय संकुचन, ठीक है, गर्भाशय संकुचन में सुधार के लिए मरीज का कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है, मरीज को कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है, तो गेस करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि ऑक्सीटोसिन दिया जाता है। ठीक है, ये ब्लीडिंग रोकने में भी काम आता है। ठीक है, जैसे जब पीपीएच हो जाता है या हिमोरेज होता है, ठीक है, डिलीवरी के बाद हिमोरेज होता है या पीपीएच हो जाता है, आपको रक्तस्राव हो जाता है, तो उस समय उस स्थिति में भी आपको ऑक्सीटोसिन दिया जाता है। ठीक है, तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन को पढ़ें पहले, उसके बाद आंसर दें, क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। अच्छे से पढ़ें क्वेश्चन को, जल्दबाजी नहीं करनी है आपको। ठीक है, एक प्रथम गर्भा, ठीक है, एक प्रथम गर्भा अर्थात प्रीमी ग्रेविडा, जो गर्भावस्था महिला, जो गर्भवती महिला है, ठीक है, प्रीमी ग्रेविडा जो महिला है, ठीक है, एक प्रथम प्रीमी ग्रेविडा बताती है कि उसका पिछला जो मासिक चक्र है वो 15 जनवरी को प्रारंभ होकर 20 जनवरी को समाप्त हुआ था। क्या हुआ? 15 जनवरी को प्रारंभ होकर और 20 जनवरी को समाप्त हो चुका है। अब निगेल्स रूल का प्रयोग करने पर प्रसव की संभावित तिथि अर्थात एस्टिमेटेड डेट ऑफ डिलीवरी क्या होगी, अब आपको बताना है। तो देखिए, आप primi gravida state that her last menstrual cycle began on January 15 and ended on January 20। Using, uh, using Naegele's rule of expected date of delivery अर्थात ई डी डी will be. बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, क्वेश्चन को पढ़ें उसके बाद आंसर दें, बताएं क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे 22 अक्टूबर होगी, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा, 22 अक्टूबर, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन को पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। गर्भाशय के बाहर गर्भाशयी एंडोमेट्रियल ऊतक की असामान्य वृद्धि क्या कहलाती है? Abnormal growth, abnormal growth of endometrial tissue outside the uterus is called. Guess करें क्या होगा इसका राइट आंसर बताएं। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, गर्भाशय के बाहर गर्भाशयी एंडोमेट्रियल ऊतक की असामान्य वृद्धि क्या कहलाती है? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी आपका राइट होगा, एंडोमेट्रियोसिस कहलाती है, ठीक है, एंडोमेट्रियोसिस कहलाती है। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट होगा। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी ट्वेंटी सेवन है, ठीक है, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, अर्थात ट्वेंटी सेवन। प्रीक्लेम्सिया से इच्छित औषधि ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी है? प्रीक्लेम्सिया में इच्छित औषधि, ठीक है, बताना है आपको कि ड्रग ऑफ चॉइस कौन सी होती है। बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी राइट होगा, magnesium sulphate, option B right. यहाँ पे ड्रग ऑफ चॉइस प्रीक्लेम्सिया में, ठीक है, ड्रग ऑफ चॉइस जो है वो अपनी इच्छा से जो मतलब ड्रग ऑफ चॉइस की बात की जा रही है यहाँ पे, इच्छित औषधि के, ठीक है, मेडिसिन की बात की जा रही है यहाँ पे। तो ये हो गया आपका मैग्नीशियम सल्फेट होगी। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन जिसे ट्वेंटी एट कहा जाता है, ये ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, पढ़ें क्वेश्चन को अच्छे से। निम्नलिखित में से किसके कारण एमनियोटिक द्रव का रंग हरा हो सकता है? बताएं क्या होगा इसका राइट आंसर। निम्नलिखित में से किसके कारण एमनियोटिक द्रव का जो रंग है वो हरा हो सकता है? आपकी स्क्रीन पर है क्वेश्चन, पढ़ें अच्छे से, उसके बाद आंसर दें। Due to feature of the following the colour of amniotic fluid may become green. देखिए D S S B staff nurse में पूछा गया क्वेश्चन है 2013 में, आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आंसर, गेस करें। तो देखिए ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट होगा, मिकोनियम, ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट है।
तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है आपकी स्क्रीन पर, ठीक है। टोटल थर्टी क्वेश्चन है इसमें, ठीक है। ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और बचा है, ठीक है। फिर हमें आप बताएं कि आपने कितने सही किए हैं। तो गर्भाशय ग्रीवा का बैंगनी नीला रंग कौन सा चिन्ह होता है, बताएं यहाँ पे, गेस करें। गर्भाशय ग्रीवा का बैंगनी जो नीला होना ये कौन सा चिन्ह है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको बताना है। बहुत बार ये क्वेश्चन पढ़ चुके हैं, तो वेरी इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये क्या होगा, चैडविक साइन होगा, ठीक है। बहुत बार पढ़ा है आपने, चैडविक साइन, ठीक है। गर्भाशय ग्रीवा का बैंगनी अर्थात नीला हो जाना ये क्या चैडविक साइन कहलाता है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है हमारा फ्रेंड्स, ये थर्टी नंबर क्वेश्चन। गर्भावस्था के दूसरे अर्ध अर्थात सेकेंड हाफ के दौरान गंभीर रक्तस्राव के साथ सामान्य रूप से अपरा का समय पूर्व पृथक्करण क्या कहलाता है? पढ़ें अच्छे से, premature separation of the placenta, ठीक है। Premature separation of the placenta usually accompanied by severe bleeding during the second half of pregnancy is called. अच्छे से समझ लें, उसके बाद ये आंसर दें। क्वेश्चन को जो समझे पहले कि गर्भावस्था के दूसरे अर्ध अर्थात सेकेंड हाफ के दौरान गंभीर रक्तस्राव के साथ सामान्य रूप से अपरा का समय पूर्व पृथक कहला, मतलब कि जो अपरा है आपका जो प्लेसेंटा है वो समय से पहले ही हट जाता है, ठीक है। गर्भावस्था के दूसरे अर्ध अर्थात सेकेंड हाफ के दौरान गंभीर रूप से ज़्यादा जब जो ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा सीवियर ब्लीडिंग ठीक हो, हो रही हो, तो उस समय क्या है कि अपरा का समय पूर्व पृथक्करण, अपरा का अलग हो जाना, ठीक है, क्या कहलाता है? तो बताएं यहाँ पे क्या होगा इसका राइट आंसर गेस करें। आप अच्छे से पढ़ें क्वेश्चन को, जल्दबाजी नहीं करनी है आपको। तो देखिए ये ऑप्शन बी यहाँ पे राइट होगा, अस्थानिक गर्भावस्था, जिसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी कहा जाता है, ठीक है। क्या होगा, अस्थानिक गर्भावस्था होगा। देखिए ये तो आपको पता ही है कि एक्टोपिक प्रेगनेंसी किसे कहा जाता है। एक्टोपिक प्रेगनेंसी वह प्रेगनेंसी होती है जब प्रेगनेंसी फर्टिलाइजेशन के बाद गर्भाशय में ना स्थापित होकर, ठीक है, गर्भाशय में इम्प्लांट ना होकर किसी अन्य स्थान पर इम्प्लांट हो जाना। ज़्यादातर ये ट्यूब में ही इम्प्लांट हो जाती है, ठीक है, जिससे जब उसका विकास बढ़ता है, ग्रोथ होती है, तो ट्यूबल जो इम्प्ला होता है उसके फटने का डर रहता है, ठीक है। ये बहुत ही ख़तरनाक रिस्क की होती है, ठीक है। इसका जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी इसका इलाज संभव है, ठीक है, उसे हटाना संभव हो सके उतनी जल्दी से हटा देना चाहिए, ठीक है। जो आपका एक्टोपिक प्रेगनेंसी होती है बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक होती है, रिस्की होती है, क्योंकि ट्यूबल इम्प्लॉय यहाँ पे ट्यूब में ही प्रेगनेंसी का रुक जाना तो ख़तरनाक तो हो ही सकता है, ठीक है। तो वहाँ अगर ट्यूब में प्रेगनेंसी रुक गई तो ब्लीडिंग की संभावना धीरे धीरे बढ़ती रहती है। तो अगर आपका दर्द नहीं जा रहा, जैसे आपको प्रेगनेंसी कंसीव हुई, कंसीव होने के बाद कुछ ही समय बाद उसमें दर्द होना शुरू हो गया और ब्लीडिंग भी होना शुरू हो गया, तो आपको तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना है, ठीक है, जिससे पता चल सके कि जो प्रेगनेंसी है वो कहीं एक्टोपिक प्रेगनेंसी तो नहीं है, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, दर्द बहुत ज़्यादा बना रहता है, तो इससे कम तुरंत आपको डॉक्टर से संपर्क करना है।